नमस्कार में भार्किष्री बेसिंद्यूस के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है वर्णेर की पास पोहना में एक गंबिर घटना गटी है जहां नाख्पु से हैदराबाद कंपणी का कैश लेकर जा रहे एक कंपणी के कर्मचारी को लूट लिया क्या है है लूट ले गए इस मामले में पांच आरुपियों को गिरफतार क्या गया है और उन्हें तीरा सितम पर तक पुलिस सिरासत में त्याक्या है पुलिस अधिक्षक नूरुलहसन ने वर्धा में आज ये समवातता समेलन में बताया कि वर्धा पुलिस ने लूटे गए माल के साथ पांच आरुपियों को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है ये रकम गुजरात की कमले शाह नाम की व्यक्ति की है ऐसी जानकारी दी गई है ये कमले शाह कोन है पुलिस इसकी जाज करी है गुजरात में रहने वाले अठिसेंग भगवानची सोलंग की वर्धने रोट पर कार से हैदरबाद चारे थे तबी हुंडा सिटी से आ रहे है आरोपियों ने कार्यों की बंदों की नोक पर सड़े-चार करोड रुपे से ज्यादा की नग्डे लूट ले गई वर्धा पलिस ने इस आरोपी की तलाश के लिए 15 अलग अलग टीमी बनाई हैं 15 टीमों की मदद से अलग अलग इलाकों में आरोपी की तलाश की गई गई पाच आरुपियों को गिरत अर्क लिया गया है। इनके पास से 3.40 लाख रुपे ज़क के गए हैं और बाकी रकम की तलाश की चारी है। या गाडी ला आदी नाकपुर चे काही क्रिमिनल नाकपुर सिटी चे काही क्रिमिनल नी इंटरसेप्ट केला पोहना गावा चे जवड़ पास इंटरसेप्ट केला गाडी अड़ावली गाडी वर लाल कलर ची दिवा लावले होते तर फर्यादी ला असा बाटला के पूलिसा ची गाड़ी आहे कि मां इतर ट्राफिक डेपार्टमेंट ची गाड़ी है ते आड़ून यन्नी जे पैसे चार कोटी 15 लाक रुपे होते ते पैसे घ्यून गेले जे गाड़ी किया सेल्टाउस जे गाड़ी होती ते सुध्धा घ्यून गेले और नंतर दहाचे सुमारा समाला महिती मिडाली के असी असी घटना घड़ ले लिये महिती मिडताच मी माझे वरिष्ट और अउनरिबल आईजी सरानना इन्फॉम के ले और बाकी नाकपूर ग्रामीन, नाकपूर सिटी और यवतमाल ची LCB ला सुधा अलड के ले, आमी जोड़ पास 15 पथक तयार के ले सुमारा संभर करमचारी या करमचारी अनि अधिकारी या कामा पर लावले अणि काही तासा नंतर आमाला काही तांत्रिक माध्यमा तून आणि काही बातमीदाराचे माध्यमा तून मेन गाड़ी जे होती आरोपी ची तेचा शोद मिलाला तेचा नंबर मिलाला आणी तिथे आमी शोद ले नंतर आमी नाकपुर सिटी ला इनफॉर्म केले आणी आमची टीम सुद्धा गेली अमबाजरी पुली स्टेशन हद्दी ते मेन आरोपी जे ड्राइवर होता ते ड्र द्राइवर होता ते माद्धे मां तुन बाकी चे आरोपी ची शोद लागली आनी तेंचे कड़ूं तीन कोटी 26 लाख रुपे आनी 20 लाखा ची गाड़ी असा तीन कोटी 46 लाख रुपे चा मुद्धे माल आमची टीम नी जब्त केला या घटना हे पून घटना मदे नाकपूर सिटी नाकपूर ग्रामी यवत माल आनी वर्धा चारी ठिकान चे धिकारी आनी करमचारी शामिल होते विशेश मनजे आमचे आईजी साहिब श्री शेरिंग दोरजी सर नाकपूर चे सीपी श्री अमितेश कुमार साब डी सीपी क्राइम डी सीपी जोन टू आनी एसपी यवत माल यनी सुद्धा विशेश सहकारी केला या बदल मी तेंचा सुद्धा धन्यवाद देतो अनी आमचे टीम जननी हा काम इतकी मोठी राब डेकोईटी उगल की सानली तेया टीम ला सुद्धा मी शाबाशी देतो अनी 15,000 चा रिवाड मी माजी टीम ला देना रहे मिस्यन नियूस के लिए हिंगन खाट सी संतिकबिर वाड निवासी आकाश राजू पेरकुडे ने नदी में कूद कर आत्मत्या की वो कश्मीर बत्रा इनके टायर विकरे दुकान में नौकरी करता था कर साड़े चार बजे के दर्म्यान अविवाइप युवक ने इस मशान खाट परिस्तर के वना नदी के पूल पर से कूद कर आत्मत्या की है मालक कश्मीर बत्रा इनकी एक्टिवा मोपेड गाड़ी क्रमांग M.32 AA.8347 पूल पर रखकर वहाँ से वना नदी के पात्र में छलांग लगाए कलाकाश ने मालक की एक्टिवा मोपेड गाड़ी लेकर जाते वक्त गर के लिए किराना लेकर आता हूँ कहकर दोपहर को निकला था गटा की जानकारी सामज करकरता दिनेश वर्वा ने पुलिस को दी है इस पर पियासा मिश्रा पॉलिस दल के साथ घटना स्थर पर पहुँच कर जाश पर ताकी लेकिन बृतक का शव अब तक पुलिस के हाथ दी लगा है पॉलिस वरा बृतक को खोचने का काम युदिस दर पर जुरू है लगातार की बारिश से नदी की पानी का प्रवात इसे और पानी की लेवल भी बढ़ गई है ऐसे स्थिति में बृतक को तलाश करने की भारी दिक्कत आ रही है जोती आदार फाउंडेशन के संस्था पक अतिश्य हितेश बंसोड ने बताया कि कृशी पधादीकारी शितल मानकर ने सूचना दी कि वह औरंगाबाद के कैट नौट इलाके से सड़क पर एक यवग भटक रहा है तुरंत महराश्य के औरंगाबाद पहुचे और उसे साउंडे लेके बड़े हुए बाल दाड़ी कटिंग कर उसे साफ सुद्रा कर स्नान कराया और मेडिकल सेंटर लेके उसका इलाश किया उसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल क्या गया और वीडियो सीथी उसकी बहन तक पहुच गया जिसके बाद उसके परिवार ने बताया कि वहाँ पिछली तीन साल से घर से गाव था इस समबन भी उन्होंने गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्श कराई थी से कई लोगों की मदद अब तक ही चोती आदार फाउंडिशन ने की हैं उन्हें घर तक पहुचाने में भी निश्वार्त मदद की हैं इसी प्रकार से औरंकाबाद के रास्ती पर भटक रहे मनुरुगन जूबी एहमत को सामने ठाय में कानुनी प्रक्रिया पूरी कर जेका लिए इमानत का निर्मान कानी पी जल से जल शरू होने के आफार एस इमानत के निर्मान के लिए समस्यों से आगे आकर आर्थिक मदद की गौहा लगाए इस आउसर पर कहा कि हमने सोचा था कि शायद कुरुना ने उससे अपनी चपेट में ले लिया है और उसकी मौत हो की है परिवार के लोगों ने भी उम्मीद छोड़ दी लेकिन वीडियो देखनी के बाद फिर सी उम्मीद की किरन जगी है और हम सावनेर आकर अपने बेटे ज जुबी को साथ लेकर जाने की खुशी शब्दों में बयानी कर सकते हितेश बंसोड वही चुती फाउंडेशन की वज़ा से हमें हमारे परिवार का तीन वर्ष पहले खोया वा व्यक्ते मिला है यह हितेश भाई के सच्ची समासिवा का फल है ऐसे विचार जुबी एहमत के रिश्चेदारों निव्यक्त की है यह वीडियो जरूर शेयर करे ताकि यह यह अक उसके घर तक जरूर पहुचे यह बहुत ज्यादा मानसिक मनुरूप में इसको जल्दी से जल्दी घर पहुचाना बहुत जरूर यह तो सभी वाट्सव गुरूप में इसे जरूर शेयर करे घर जाना है अपको घर जाना है तो अगर आप में से कोई पहिचान दाऊंगा तो मेरे नंबर पे जरूर संपत करें मेरा नंबर है 7888-161633 फिला लिया विक्ति सावनेर जिला नाकपूर महाराष्ट में जाहिल इन्बिसेन न्यूस के लिए सावनेर से किशर धुंडेले की रिपोर्ट हिंदी समाचार में फिला लित्ता ही ताजा खबरों के लिए देखते रिए बेस हिंद्यूस नमस्कार